हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने Selective Learning Adda में। तो प्यारे बच्चों, आज हम जो बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये है आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा। इसमें हम बात करेंगे, एक हमारा चार्ज conductor होगा, उसका Potential Energy कितना होगा किसी चार्ज के वजह से, और हम इसमें आगे देखेंगे कॉमन पोटेंशियल, ठीक है, उभयनिष्ठ विभव जिसे हम कहते हैं। और इसके आगे हम ये देखेंगे जब भाई दो चालक को है ना तार के द्वारा जोड़ दिया जाता है तो कितना आवेश एक दूस-, एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरित होता है, ट्रांसफर होता है, और उसके बाद उस तार में कितना एनर्जी का लॉस हुआ उसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों हमारे साथ बने रहिए। बस चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को, और आप हमारे साथ कंटिन्यू रहना, ठीक है। तो अब आपके हाथ में पेन और पेपर होना चाहिए, तभी मजा आएगा। जंग देखिए, जंग अगर लड़ना है तो आपके हाथ में पेन और पेपर होना चाहिए, है ना, तभी आप इस एग्जाम को अच्छी तरह से आप फाइट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अगर आप इस चैनल को अगर अभी आप सब्सक्राइब नहीं कर रखे हैं, नए हैं, तो आप जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा वेल डिफाइंड में कंटेंट मिलने वाला है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सारे नोट्स आपको मिलेंगे। तो भाई एक सेकंड लगेगा, इसको सब्सक्राइब करो फिर आगे बढ़ो। अब बच्चों स्टार्ट कर रहे हैं हम अपना टॉपिक। यहाँ पर आपका जो है हेडिंग आवेशित चालक के स्थितिज ऊर्जा, है ना। हम कैसे स्थितिज ऊर्जा को स्टोर कराएँगे, तो देखिए क्या करते हैं, हमारे पास अगर एक चालक है, क्या है ये चालक है, अगर जब हम आवेश को है ना कहीं से लाते हैं इस चालक तक, ठीक है, तो मुझे क्या करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है। यही कार्य है ना, एक दिन भाई इस चालक को अगर हम आवेश देते रहें देते रहें, एक दिन ये चार्ज हो जाएगा। और ये देने में जो मुझे कार्य करना पड़ा है ना, यही इसकी क्या कहलाती है, स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। यही इसकी क्या कहलाती है, स्थितिज ऊर्जा। तो चलिए बात करते हैं। यहाँ पे मैंने तो बोल दिया भाई, हाँ, किसी चालक को आवेशित करने में जो भी आपको क्या करना पड़ता है, कार्य, वही आपका क्या होता है, आवेशित चालक में स्थितिज ऊर्जा के रूप में यही संचित हो जाती है। इसी को हम क्या कहते हैं, Potential Energy कहते हैं। अब हम यहाँ पे मान लेंगे ये जो हमारा चालक है जिसमें हम आवेश को ठोस ठोस के भर रहे थे, इसकी जो धारिता है ना वो सी है, लिमिटेड है भाई। ये कहेगा हमारा जो सी का मान है ना इतना है, इससे ज़्यादा आप नहीं ठोस सकते हो, ठीक है। तो ठीक है, तो यहाँ पे हम मान लेते हैं, ठीक है, माना माना इस पॉइंट को मैं फटाफट लिख देता हूँ। लो भैया, हमने मान लिया, माना कि चालक की धारिता कितनी है, सी। अब हम क्या करते हैं, इसको मान लेते हैं किसी टाइम पे, ना तो क्यू पे, ठीक है, मतलब ना इनिशियल पे बात करेंगे ना फाइनल पे बात करेंगे, हम किसी जनरल टाइम पर बात करेंगे, कहेंगे इस समय इसका आवेश इतना है, यानी कि किसी समय पर मानेंगे किसी समय पर इसका आवेश क्यू डैश है तो इसका विभव कितना होगा, we dash. तो इस क्यू डैश we dash और सी में एक मुझे क्या मिलने वाला है, रिलेशन। इस चीज को आप देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूं। तो भैया यहाँ पर हमने क्या किया, मान लिया क्यू डैश आवेश दिया तो इसका विभव कितना हो जाता है, we dash. तो इसमें एक रिलेशन होगा, उसको आप जानते हैं अच्छी तरह से, क्या होगा, we dash बराबर क्यू डैश अपान कितना, सी, ठीक है। अब जब हमें जरूरत पड़ेगा है ना we dash का मान कहीं रखना, तो इसको हम आराम से रख लेंगे। तो ध्यान रखें यही जो इसमें विभव स्टोर हो रहा है ना, मतलब इसको जो चार्ज किया जा रहा है, ठीक है, चार्ज कर रहे हैं, ठीक है, यही जो चार्ज करने में जो हमें कार्य करना पड़ रहा है, यही इसकी क्या होगी, स्थितिज ऊर्जा होगी। अब हम क्या करने वाले हैं, एक छोटे से आवेश को, ठीक है, बहुत छोटे से आवेश यानी कि डी क्यू आवेश को, किसको, डी क्यू को हम अनंत से लाएंगे इसके वैद्युत क्षेत्र में। तो इसका इस समय विभवांतर कितना है, we dash है, तो कार्य कितना करना पड़ेगा, वी, देखो V dash into D Q करना पड़ेगा, फिर हम आराम से आंसर निकाल लेंगे भाई, ठीक है। तो ये बात मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, अब हमने एक सूक्ष्म आवेश डी क्यू को कहाँ से लेके आए, अनंत से लेके आते हैं। अब हम एक सूक्ष्म आवेश डी क्यू अनंत से चालक तक लाते हैं। यहाँ पर आप एक वर्ड जोड़ देंगे, कहाँ से, अनंत से, अनंत से चालक तक लाते हैं। तब किया गया कार्य, किया गया, किया गया जो आपका कार्य होगा, देखिए छोटा सा आवेश है तो आपको यहाँ पर जो कार्य मिलने वाला है छोटा सा मिलने वाला भाई, ठीक है। तो डी डब्ल्यू बराबर क्या, बोलो बोलो बोलो, वी बोलो भाई, we dash into क्या होता है, डी क्यू होता है। उठा के मान यहीं पे रख दो, मान रख दो we dash का। अगर आप we dash का मान रखते हैं, यहाँ पर साइड में लिख देंगे we dash का मान रखने पर, मान रखने पर, ये तो हम कर सकते हैं, रखने पर रखिए उठा के फटाफट। तो we dash का मान कितना, क्यू डैश अपान क्या, सी इंटू डी क्यू। अब जब छोटे एलिमेंट को बड़ा करना होता है ना, तो हम वहां पर समाकलन करते हैं। क्या करते हैं, समाकलन करते हैं। तो एक लाइन हम लिख सकते हैं, लिख देंगे यहाँ पर <clears throat> समाकलन करने पर, समाकलन करने पर, समाकलन करने पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, क्या देख सकते हो भाई, इसको जब क्यू आवेश दिया जाएगा तो कुल कार्य, तो देखो इसको करने का तरीका डी डब्ल्यू बराबर यहाँ पर आपका वन अपान सी तो कांस्टेंट रहने वाला है, इंटीग्रेशन किसका होगा, क्यू डैश डी क्यू, है ना। अब देखिए स्टार्टिंग में कोई आवेश नहीं तो कोई कार्य नहीं, जीरो। जब इसमें आवेश क्यू आ जाता है तो इसकी लिमिट कितनी हो जाती है, डब्ल्यू। अब हम यहाँ पर देखो, अब इसका अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो डब्ल्यू हो जाएगा वन अपान सी।
और क्यू डैश क्यू डैश भाई देखो इसके पावर में कितना है, वन ऐड हो जाएगा, तो क्यू डैश का स्क्वायर और यहाँ पर जो लिमिट आएगा जीरो से कितना आएगा, क्यू। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, लिमिट को पुट करना चालू करेंगे, लिमिट रखेंगे अब। तो यहाँ पर आप रखिए फटाफट, तो W equal to one upon C, यहाँ पे क्यू रखते हैं तो क्यू का स्क्वायर, ठीक है, और जीरो रखने का कोई फायदा है नहीं, तो एक काम करो, अच्छा हाँ यहाँ पर भाई इंटीग्रेशन किया था ना, पावर में एक जोड़ा था, उतने से ही क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। अरे ये तो छूट गया भाई, आप भी सोच रहे होगे सर ये टू कहाँ गया, तो कोई दिक्कत नहीं। तो W equal to, इसको आप सही से लिख लें, one by two Q square upon क्या सी, तो इस चीज़ को हम यहाँ पर लिख सकते हैं W equal to one upon two Q square upon C. एक रिलेशन तो आपका ये बन गया, और एक रिलेशन आप और जानते हैं, क्या जानते हैं, क्यू इक्वल टू क्या होता है, सी भी होता है। अगर ये मान यहाँ पर रख दिया जाए ना तो आपको एक दूसरा रिलेशन मिल जाएगा वी के टर्म में, तो हाफ आप मान रखेंगे तो एक सी कट जाएगा, तो एक सी बचेगा और we square. एक रिलेशन आपको ये यहाँ से और मिलता है, तो और एक रिलेशन और आप बना सकते हैं, ठीक है, जब सी ना हो, जब सी ना हो तो सी की वैल्यू आप यहाँ से अगर इसी इक्वेशन में रख दें, क्यू अपॉन we solve करने पर आपको क्या मिल जाएगा, W equal to half Q into कितना, वी, ठीक है। तो आप ये तीनों इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ठीक है, तीनों आपको ध्यान रखने हैं। जब आपको क्यू और सी दिया जाए तो ये फर्स्ट वाला लगा देंगे, जब सी और वी दिया जाए तो आप ये लगा देंगे, जब सी ही ना दिया जाए तो आप थर्ड वाला यूज करेंगे। तो I hope आपको ये यहाँ तक समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं इसके एक न्यूमेरिकल पर, प्यारा सा न्यूमेरिकल है, ठीक है। तो ये आपके लिए रहा एक बढ़िया मज़ेदार रसगुल्ला टाइप का क्वेश्चन। एक चालक की धारिता ज्ञात करनी है, सी निकालना है, जिस पर कितना आवेश है, क्यू बराबर कितना, टू इंटू टेन के पावर माइनस के टू कूलाम आवेश से संचित किया जाता है, और इस पे जो ऊर्जा आया है ना, यू का मान दो जूल आया है। ऊर्जा का मात्रा क्या होता है, जूल। यहाँ पे जो डेरिवेशन अपना था, यहाँ पे आप जूल लिखते रहेंगे, क्या क्या लिखते रहेंगे, जूल, ठीक है। तो अब आप कहेंगे सर क्यू और सी, सी मुझसे पूछ रहा है और क्यू दिया है, तो आप ऐसा रिलेशन लिखिए ना यू के बीच में। अब देखो इसी न्यूमेरिकल से आपको चेक करना है, यहाँ पे क्यू और सी के बारे में बात किया है, वी के बारे में बात नहीं किया है, तो आप कौन सा वाला रिजल्ट यूज करेंगे, फर्स्ट वाला, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर यूज करूंगा, क्या आएगा, हाफ क्यू स्क्वायर अपान क्या, सी, सी निकालना है, सी को इधर भेज दो, यू को नीचे भेज दो, चलो इसको सरका दो, सरकाओ भाई, C equal to one by two, खिसका दो इसे, इसको इधर इसको इधर, तो क्यू स्क्वायर बाई कितना, यू.
और उठा के मान यहीं पे पटक दो। हाफ क्यू का मान कितना, अरे भाई स्क्वायर करते हुए चलो, दो का स्क्वायर कितना, फोर इंटू टेन के पावर माइनस टू का स्क्वायर माइनस फोर, और यू का मान कितना है, दो जूल। हम तो भाई खुश हो गए, ये नीचे फोर मल्टीप्लाई होगा, ऊपर भी फोर है, तो सी का मान कितना है, टेन के पावर माइनस के फोर, टेन के पावर माइनस के फोर क्या, फैरेड यार, क्या फैरेड, ये आपका आंसर आ गया। अब चलिए एक और बेहतरीन क्वेश्चन है जो आपके बोर्ड में आ चुका है और ऐसे क्वेश्चन आने की ज़्यादा उम्मीद होते हैं। तो देखिए आपके सामने ये रहा क्वेश्चन, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास क्या है, एन समान आवेशित छोटी बूंदें मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती हैं। ऐसे हमारे पास बूंदें हैं कुछ, है ना, ये कितनी बूंदें हैं, एन, एन बूंदें हैं और ये मिलकर के एक बड़ी बूंद बनाती हैं, ठीक है। मान लेते हैं इसकी त्रिज्या कितनी है, कैपिटल आर, और इसकी त्रिज्या कितनी है, स्मॉल are है। तो यहाँ पे ये बातें लिखेंगे, छोटी बूंदों की त्रिज्या कितनी है, स्मॉल are, और बड़ी बूंदों की त्रिज्या कितनी है, कैपिटल आर, ठीक है, ये आप लिख लेना। अब देखो क्या होता है ना, यही बूंद तो मिलकर के भाई बड़ी बूंद बनी है, तो ध्यान रखना इनका जो कुल आयतन होगा, कुल जो आयतन होगा, छोटी बूंदों का कुल आयतन और बड़ी बूंदों का क्या कुल आयतन, आयतन बराबर होगा, ठीक है, जहाँ से मुझे एक रिलेशन मिल जाएगा और उसके बाद हम सबकी बात कर लेंगे, ठीक है। चलो पहले रिलेशन तो निकालो। देखिए आप कैसे करेंगे, आप देखिए लिखेंगे एन छोटी बूंदों, एन छोटी बूंदों ड्रॉप, बूंदों का आयतन, आयतन बराबर, ठीक है, बड़ी बूंद का आयतन, बड़ी बूंद का आयतन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एन से मल्टीप्लाई करना, एक बूंद का जो आयतन होगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब बराबर, यहाँ पर आपका क्या आएगा चार बटे तीन pi R cube, capital R cube, ठीक है। ये चल लिया, निकल लिया, है ना। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए जो आपके पास आएगा कैपिटल आर, आर क्यूब बराबर कितना, एन इंटू आर का क्यूब। यहाँ से अगर आप आर निकालते हैं तो एन के पावर कितना हो जाएगा, one by three into small R, ठीक है। एक रिलेशन ये आ गया भाई, ठीक है। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। मुझसे कह रहा है धारिता दे दो मुझे, ये रो रो के मुझसे कह रहा है क्या दे दो, धारिता दे दो मुझे, ठीक है। तो धारिता में कोई दिक्कत, धारिता चाहिए लेकिन अनुपात का चाहिए। देखिए इसकी मान लेते हैं जो धारिता हो गई है ना छोटी बूंद का सी वन होगा, इसका जो धारिता होगा सी टू होगा। फिर कह रहा है विभव में अनुपात दे दो, मान लीजिए एक का विभवांतर वी वन है, इसका विभवांतर कितना है we to है, आवेश इसका क्यू वन है और इसका कितना है क्यू टू, सबका अनुपात निकालना है, स्थितिज ऊर्जा का निकालना है। चलो एक एक करके निकालते हैं, ठीक है। तो आपके पास ये रिजल्ट आ चुका है, आप अच्छी तरह से जानते हैं पहले आंस-, पहले वाले आंसर के लिए। अगर आपको निकालना है धारिता, धारिता का अनुपात, धारिता का अनुपात। तो भाई देखो, अगर अनुपात निकालना है धारिता का अनुपात, तो आप कहेंगे सर गोलीय है ना, तो गोलीय के लिए आप अच्छी तरह से जानते हैं C two upon C one करना है, बड़े बूंद का ऊपर रख दो, four pi epsilon naught capital R होता है आपका, और नीचे कितना होगा, four pi epsilon naught into small R होता है जी। यहाँ पे आप क्या करोगे, बस कैपिटल आर का मान रखते जाओ और आपको आंसर मिलता जाएगा। सभी में यही करना है, आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। R into capital N power one by three, यहाँ पर आपको क्या मिलता है, four pi epsilon naught into R, ये निकल लिया पतली गली से। सी टू अपान कितना, सी वन बराबर एन के पावर कितना, वन बाई थ्री, यहाँ पर थ्री होगा दोस्तों, ठीक है। ये आपका पहला आंसर आ गया। देखो कितना आसान है, बस केवल आपको ये वाला टर्म करना था। अगर आपको क्या निकालना है, आप विभव निकालना था, सेकंड आपका क्या था, विभव था। तो देखिए विभव में भी कुछ नहीं है, अगर विभव का अनुपात निकालना है, विभव का क्या निकालना है, अनुपात, तो अनुपात आप कैसे निकालेंगे भाई, वही काम करेंगे, बी टू अपान क्या, B two upon B one, B two upon क्या भाई, बी वन। तो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि ये क्या होता है, क्यू अपान सी, भाई बोलो क्यू टू अपान क्या, सी टू, और यहाँ पे क्या होगा, Q one upon C one होगा। चलिए आगे सबका मान पुट करते हुए आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। अब देखो जो बड़े बूंद का जो होगा भाई आवेश, एक बूंद का तो हम जानते हैं, मान लेते हैं क्यू है, तो अगर ऐसे एन में निकालना है, कितने में निकालना है, एन में निकालना है, तो कोई दिक्कत नहीं, एन का मान रख देंगे, ठीक है, जो अपने अपने को पता है। आओ देखते हैं इसे। तो देखो आपको C two upon C one पता है, तो इसको ऐसे करो ना, C two upon C one हो जाए, ठीक है। तो इस सी टू को इधर नीचे ले आओ, तो आप देखोगे यहाँ पर Q two upon Q one और इंटू सी टू अपान क्या, सी वन। देखो ध्यान से, मान यहीं पे रख देंगे। क्यू टू, क्यू टू कितना है, क्यू टू, क्यू टू, अरे ये कहेगा सर कितने बूंद से मिलके बने थे, एन, एक आवेश पे क्यू था, और यहाँ पे प्रत्येक बूंद का जो होगा आपका आवेश क्यू होगा, into C two upon C one की वैल्यू क्या थी, एन वन बाई थ्री, ठीक है। क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो गया, इसको सॉल्व कर लेते हैं खटाखट, आ जाओ खटाखट करने। इसके पावर अभी यहाँ पर कितना है वन, ये वाला ऊपर जाएगा तो पावर में से माइनस हो जाएगा वन बाई थ्री, जहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है टू बाई थ्री, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। और अनुपात का कोई मात्रक नहीं होता है। और इसके बाद मुझसे क्वेश्चन नंबर सेकेंड पूछा गया था, आवेश का अनुपात बता दीजिए, किसका अनुपात, आवेश का, Q two upon Q one बताना है। देखो ध्यान से, ये थर्ड नंबर क्वेश्चन यहीं पे मैं खत्म कर दे रहा हूँ इसे। Q two upon Q one, तो आप कहेंगे सर कुल आवेश कितने थे, एन क्यू, भाई जो बड़ा बूंद बनेगा वो एन से बना है ना, एक पे क्यू था, यहाँ पे क्यू वन का मतलब एक बूंद का आयतन, एक बूंद का आवेश, क्यू से क्यू कट गया, क्या आ गया, एन। ये लो आपका थर्ड आंसर। अगर फोर्थ की बात की जाए, फोर्थ की देखो प्यारे बच्चों, स्थितिज ऊर्जा में अनुपात बताना है, you to अपान क्या, you one. देखो आप ध्यान से, अगर आपके पास सूत्र है हाफ, हाफ याद है कि नहीं याद है आपको? अरे भाई यार देखो ना, क्यू टू अपान क्या, क्यू टू इंटू क्या लिख सकते हैं, we to, और अपान में हाफ क्यू वन, बोलो ना बी वन। और अपने पास ये सब मान आ चुके हैं, क्यू टू अपान, देखो Q two upon Q one की वैल्यू तो एन आ चुकी थी, और V two upon V one की वैल्यू कितनी आई थी, अरे देखो यार एन के पावर टू बाई कितना था, थ्री, बस इसके पावर वन है, इसी को सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। और क्या भाई, एन वन ऐड हो जाएगा और टू बाई थ्री में, तो आप यहाँ पर देखेंगे एन के पावर कितना मिल जाएगा आपको, फाइव बाई थ्री। ठीक है, ये आपके बोर्ड में आ चुका है। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं तो चार क्वेश्चन हो गए चार नंबर के, ठीक है, ऐसे फोर मार्क में आएगा। ठीक है, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छे से आपके सारे नंबर मिलते चले जाएंगे, नहीं तो फिर समझ जाओ। चलिए अब बात करते हैं किस पर, उभयनिष्ठ विभव पर। ये क्या होता है, तो मैं आपको यहाँ पर फोटो से समझा रहा हूँ, क्लियर कर रहा हूँ, इसको आप ध्यान से सुने हमारी बातों को। हमारे पास क्या है, दो चालक हैं, ऐसे दो चालक हैं, ठीक है। अब क्या है ना, इनका धारिता C1 है, इनका धारिता C2 है। अभी स्टार्टिंग में आवेश इनके पास Q1 है, इनके पास Q2 है। अब भाई जब तक ये किसी तार वार से नहीं जुड़े हैं तो इनका स्टार्टिंग में विभवांतर कितना है, V1, और इनका कितना है विभवांतर, V2 है। तो अगर भैया बात किया जाए यहाँ पर जो आवेश होंगे Q1 C1 V1 होंगे, अगर बात किया जाए Q2 बराबर तो ये होंगे C2 V2 होंगे भाई, ठीक है। और जब इन्हें किसी एक तार के द्वारा जोड़ दिया जाता है, जब इन्हें किसी एक तार के द्वारा क्या करते हैं, जोड़ देते हैं ऐसे, अब क्या होता है ना, दोनों का विभव समान हो जाता है, ठीक है। लेवल दोनों का क्या होता है, समान। जरूरी नहीं है दोनों के आवेश सेम हो जाएं, लेकिन ध्यान रखें क्या सेम होती है, धारिता, विभवान विभव सेम होता है, ठीक है, आवेश सेम नहीं होता है। जैसे एक मान लीजिए बड़ा सा टैंक है, एक पतला सा है, तो आप देखिए जब इनको होल कर दिया जाए, मान लीजिए ये यहाँ तक भरा हुआ है और इसको नीचे होल कर दें एकदम पूरा खाली है, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि भाई दोनों का लेवल सेम हो जाएगा। लेकिन जरूरी नहीं है दोनों में क्वांटिटी सेम हो। क्वांटिटी का मतलब यहाँ पे आवेश, इसलिए आवेश क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक है। हाँ, ये बात कर सकते हैं कितना आवेश ट्रांसफर हुआ होगा, उसकी बात हम जरूर करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए जब इसको है ना कनेक्ट किया जाता है किसी तार के द्वारा, किसी तार के द्वारा इसे क्या करते हैं, कनेक्ट, तो भाई धारिता में कोई परिवर्तन आने वाला है नहीं, शेप और साइज में, क्योंकि ये फिक्स है, कांस्टेंट होता है। लेकिन अब इसका मान तो बदल गया, क्यू वन डैश हो गया और इस पर आवेश कितना आ गया, क्यू टू डैश। भाई मान लीजिए अगर क्यू वन आपका ज़्यादा रहा होगा, क्यू वन ज़्यादा है क्यू टू से, तो क्यू वन से क्यू टू की तरफ गया होगा, क्योंकि क्यू वन का विभवांतर क्या है, ज़्यादा है। अच्छा, इस समय में दोनों का विभव क्या रहने वाला है, सेम। इसी विभव को, इसी विभव को हम क्या कहते हैं, उभयनिष्ठ विभव, कॉमन पोटेंशियल। कॉमन का मतलब दोनों पे क्या है, समान है। तो यहाँ पर देखो आप, हमने यही बात किया है यहाँ पर, यदि दोनों चालकों को किसी तार से जोड़ दिया जाए तो दो, दोनों के बीच में क्या होता है, आवेश का आदान प्रदान होता है, ठीक है। और धीरे कर करके है ना, दोनों का जो विभव होता है, ठीक है, मतलब आवेश तब तक प्रवाहित होता है जब तक उनका विभव क्या ना हो जाए, समान ना हो जाए। तो उसी विभव को हम क्या कहते हैं, उभयनिष्ठ विभव कहते हैं। इसे किससे डिनोट करते हैं, वी से। तो आप यहाँ पर ध्यान रखें, जो आपका उभयनिष्ठ विभव आएगा वह होगा आपका उभयनिष्ठ विभव। यहाँ पर मैं लिख दूं उभयनिष्ठ विभव, अभय नहीं उभय है, उभयनिष्ठ जो आपका विभव होगा, तो देखिए भाई V बराबर कुल आवेश, कुल आवेश ऊपर होता है और नीचे कुल धारिता होती है, C one plus C two, Q one Q two का मान अपने पास है, कोई गम नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर C one B one plus C two B two और नीचे आपका क्या रहने वाला, C one plus C two, ठीक है। ये आपका क्या आ गया, अरे भाई यार ये तो उभयनिष्ठ विभव बन गया, इसका मात्रक क्या होगा, वोल्ट होगा, ठीक है। यहां तक बात समझ में आई कि नहीं आई? अब देखो अगर यहां पर मैं बात करता, देखो अगर क्यू डैश की बात करता, यहां से जो आपका क्यू डैश आता, चलो नीचे लिख दे रहा हूं, यहां तक समझ में आया ना, तो आगे स्क्रीनशॉट ले लें आप। अगर अब ध्यान से देखना, स्टार्टिंग में क्या था भाई, ये तो काम आ गया। अगर मैं ऐसा सोचूं, क्या जब आवेश का पुनर्वितरण होता है, मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूं, जब आवेश का पुनर्वितरण होता है तो जो आवेश आते हैं, जो आवेश आते हैं, ठीक है, तो वे विभव के अनुपात में होते हैं कि नहीं होते हैं? जैसे यहाँ पे देखा जाए तो भाई सब में विभवांतर अलग अलग है, लेकिन अगर दोनों पे जो आवेश आए हैं, जैसे Q1 आपका आया है कितना, सी वन बी वन, ठीक है, Q2 जो आपका आया है कितना, C two B, C two B two आया है। लेकिन अगर आप बात करें क्यू वन डैश की, तो यहाँ पर कितना आया भाई आवेश, सी वन we, और यहाँ पर कितना आया है, देख लो, जो आपका क्यू टू डैश है वो आपका कितना आया, सी सी वी. अच्छा देखिए, जब अगर हम Q one upon Q two निकालें तो आप देखेंगे यहाँ पर है ना C one B one upon C two B two आएगा, यानी कि इसमें सी वन सी टू भी होता है और बी वन बी टू भी होता है, यानी कि जो आवेशों का अनुपात होता है विभवांतर और धारिताओं से मुक्त नहीं होता है, दोनों में फंसा होता है ये, ठीक है। लेकिन अगर आप उभयनिष्ठ विभव पर हैं, तब उस समय बात अलग होती है। उस समय बात क्या होती है, अलग। अगर दोनों को डिवाइड कर दिया जाए तो ये सी टू था, विभवांतर सबका विभव क्या था सबका सेम था, ये सी टू we. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं C one upon C two पुनर्वितरण के बाद जो आवेश आता है वह केवल धारिताओं के अनुपात में होता है। ठीक है, किसमें होता है, धारिताओं के अनुपात में होता है। तो हमारे कहने का मतलब यह है कि अगर कभी उभयनिष्ठ बोला जाए तो आप क्या करेंगे, सभी आवेश को ऊपर कर देंगे, नीचे कुल धारिता कर देंगे, मान रख करके सॉल्व कर लेंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा। अब हम बात करने जा रहे हैं भाई, अगर इसमें आवेश ज़्यादा रहा होगा Q1 और इसमें कम रहा होगा तो आवेश आपका जो होगा ना वो इधर से इधर गया होगा ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये आवेश क्यू, क्यू डैश का मान कितना होगा, कितना ट्रांसफर हुआ, ध्यान से सुने, आवेश कितना ट्रांसफर हुआ, ठीक है, आवेश कितना ट्रांसफर हुआ भाई, यहाँ से यहाँ तक घटा लेवल, जैसे पहले पानी आपका जो गिलास में था ना पूरा भर के था, अब वो यहाँ पे आके रुक गया, तो ये कितना ट्रांसफर हुआ इसकी बात करने जा रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले कितना था अब कितना बचा, दोनों का माइनस कर देंगे, पता चल जाएगा मुझे क्या, आवेश का पुनर्वितरण यानी कि ट्रांसफर ऑफ चार्ज। ठीक है, तो थोड़ा हंस भी लिया करो यार, ऐसे थोड़ी सब चलता है। तो यहाँ पे अगर बात किया जाए स्थानांतरित आवेशों की मात्रा, तो ये कहेगा सर चलो तुम निकाल दो फटाफट, जो स्थानांतरित आवेश होंगे, क्यू डेल्टा क्यू मान लेता हूँ, पहले आवेश कितना था Q1, बाद में कितना बचा Q1 dash, और Q1 dash चिल्ला चिल्ला के बोल रहा होगा सर हमारा मान जो होता है ना सी वन बी होता है, उठा के मान यहीं पे रख दो, पटक दो Q1, और ये Q1 dash का मान क्या रखेंगे सी वन we, और बी बोला सर आप हमारी तरफ कृपा दृष्टि तो डालें, हमारा जो मान होता है ये होता है C one, C one B one C two V two upon क्या C one plus C two, उठा के मान यहीं पे पटक दो, आपको आंसर मिल जाएंगे। ठीक है, क्यू वन, क्यू वन कितना है, क्यू वन कितना है भाई नहीं पता है, कोई बात नहीं, ये तो पहले से गिवन है आपको। सी वन बी का मान उठा के रख दो, C one B one plus C two B two अपान में कितना C one plus C two. ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेंगे ऐसे क्रॉस। ठीक है, डेल्टा क्यू बराबर ऐसे मल्टीप्लाई करो, चलो इस सी वन सी टू से बोल दो, अरे भाई तुम चलो इसके पास आओ गुणा करने, क्यू वन सी वन हो जाएगा, अब क्यू वन का मल्टीप्लाई किसमें होगा सी टू में होगा, तो क्यू वन सी टू हो जाएगा, और इससे बोल दो तुम अंदर चले जाओ, कैंसिल, कैंसिल आउट हो सकते हो, हो जाओ। ठीक है, क्या हो सकते हो, कैंसिल आउट हो सकते हो। ठीक है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इससे मैं बोल दूंगा जाओ तुम तो अभी एक मिनट रुक जाएं, सी वन आपका ये हो गया, ये तो ऊपर मल्टीप्लाई कर चुका है, नीचे आपका क्या मिला C one plus C two, यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला C one B one plus C two B two, ठीक है। एक काम करो, क्यू वन का मान उठा के यहीं पे पटक दो, पटको भाई, क्यू वन का मान जो होता है सी वन बी वन होता है, उठा के मान रख देंगे, है ना। फिर सॉल्व करते हैं, थोड़ा इसको स्क्रॉल करता हूँ मैं। देखिए क्यू वन का मान आप अच्छी तरह से जानते हैं क्या होता है, सी वन बी वन। तो यहाँ पर आपका जो आ जाएगा क्यू वन का मान कितना, सी वन बी वन, ठीक है, एक सी वन पहले से है, प्लस यहाँ पे आपको क्या मिलने वाला है C one B one C two minus C one C one B one plus C two B two, और नीचे आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर C one plus C two. ध्यान से देखें सी वन सब में कॉमन है, सी वन सब में क्या है, कॉमन है। अच्छा वैसे मैं चाहता तो यहीं पे शॉर्ट हो सकता था, कर दूं, इतना बहुत बड़ा हो गया थोड़ा ये, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। हम यहाँ से क्या करेंगे, सी वन कॉमन कर लेंगे, तो आप देखेंगे B one C one plus, और यहाँ पर क्या मिलेगा आपको B one C two, B one C two भी मिलेगा, और यहाँ से सी वन बाहर आ चुका है, इसको अंदर जाने दे, माइनस को ले जाओ इसे, सी वन बी वन और माइनस के सी टू बी टू, ठीक है। और यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा नीचे, नीचे आपका आ जाएगा क्या C one plus C two आ जाएगा, ठीक है। अब एक काम करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ कैंसिल आउट हो सकता है टर्म, ये और ये, और इन दोनों में देखो ध्यान से कुछ कॉमन है, जो आपका डेल्टा क्यू आएगा, भाई कुछ कॉमन है ना, क्या कॉमन है, सी वन तो पहले से हो गया था, अब सी टू है, और यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है B one minus B two और अपान C one plus C two, यही आपका आवेश है स्थानांतरण, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसका मात्रक क्या होता है, कूलाम। सी से मतलब ये मत समझ लेना धारिता है, चलो बाद में आप लिख लेना हिंदी में बढ़िया से, कूलाम। अब आइए बात करते हैं भाई, अगर आवेश गया है, तार लगा था तो वो तार हीट होगा, जब तार हीट होगा तो कुछ ना कुछ ऊर्जा का क्या होने वाला है, लॉस होने वाला है। तो हम उस एनर्जी को निकालना चाहते हैं, थोड़ा यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ठीक है। देखिए जब इसको जोड़ा गया था भाई, देखो जब नहीं जोड़ा गया था तो इसके अंदर जो आवेश थे, जो इसके अंदर क्या थे आवेश, ठीक है, क्यू वन की बात किया जाए या ऊर्जा की बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे ऊर्जा की बात होने वाली है, ठीक है। तो चलो ऊर्जा की बात कर लेते हैं खटाखट। देखो आप अगर अभी जब नहीं ऐड किए गए हैं तो इनकी जो ऊर्जाएं होंगी हाफ, हाफ कितना होगा, बोलो बोलो बोलो, सी वन बी वन का स्क्वायर, और इसका कितना होगा you to बराबर Half C two B two का स्क्वायर। लेकिन किसी दिन अगर इन्हें जोड़ दिया जाए तार के द्वारा तो ये तार हीट हो जाता है, तो उस समय इसकी जो एनर्जी होगी you one आपका क्या होगा, हाफ सी वन, दोनों का विभव क्या हो जाता है, बराबर। तो इसलिए दोनों में क्या लेना है, बराबर लेना है। यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है, ये आप मान लीजिए you one dash है, ये आपका you one to dash है, ठीक है, हाफ सी टू we का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ऊर्जा में लॉस निकालना है ना, तो आप कहेंगे पहले ज़्यादा रहा होगा बाद में कम हो गया होगा। जब कम हो गया है ना तो यही आपका क्या होगा भाई, लॉस होगा, ठीक है। ऊर्जा जो आपका ऊर्जा ह्रास जो आएगा, डेल्टा यू जो होगा, आप क्या करेंगे, पहले वाली एनर्जी जोड़ देंगे, U one plus U two जोड़ देंगे, माइनस कर देंगे क्या, U one dash plus U two dash, ठीक है। और ध्यान से सुने, यहाँ पे मान रख देंगे फटाफट, रखो half C one B one का square plus half C two B two का स्क्वायर माइनस, ठीक है। यहाँ पे आप क्या करो, क्या करोगे, you one you to का मान रखो उठा के, और कोई दिक्कत नहीं है, रखो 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 फटाफट। यहाँ पे अगर आप मान रखते हो हाफ, अच्छा देखो सब में हाफ है तो हाफ तो बाहर आ जाएगा, चलो लिख देता हूँ एक बार, ठीक है। हाफ सी वन बी का square plus half C two V का स्क्वायर। देखो इस वाले में नज़ारा देखो कुछ, इसमें कुछ कॉमन है, इसको बाहर करो आप फटाफट। Half C one B one का square plus half C two B two का स्क्वायर माइनस, देखो आप ध्यान से हाफ दोनों में कॉमन है, उसके बाद we square common है, जब we square common कर लेंगे बाहर तो आपका ये आ जाएगा। अब हम जानते हैं भाई जो वी था यही तो आपका क्या था, कॉमन पोटेंशियल था। क्या था, कॉमन पोटेंशियल। उठा के मान यहीं पे उठा के रख देंगे, रख दो भाई, यही आपका क्या है, डेल्टा यू है। चलो सी वन बी वन का square plus half C two V two का स्क्वायर, ठीक है जी, माइनस हाफ, यहाँ पर आपको क्या मिलता है, सी वन सी टू, और बी का मान आप अच्छी तरह से जानते हैं क्या होता है, अरे सर इसका मान जो होता है ना ये होता है सी वन, याद है कि नहीं याद है, C one B one plus C two B two. अच्छा देखो इस पे पूरा क्या लगा है, होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर कर देना है। नीचे आपका सी वन सी टू का होल स्क्वायर। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये और एक पावर कैंसिल आउट हो जाएंगे, और उसके बाद देखिए दोनों में, इसमें भी मतलब सब में वन बाई टू कॉमन है कि नहीं है, बाहर करो इसे, चल बाहर, तो यहाँ पर सी वन बी वन का square plus C two B two का स्क्वायर माइनस, एक तो कैंसिल आउट हो गया, और यहाँ पर इसके होल स्क्वायर को खोल लेंगे अंदर ही अंदर, सी वन का स्क्वायर प्लस बी वन का square plus C two बी टू का स्क्वायर, या तो अभी बाद में खोल लेते हैं भाई, ठीक है, ऐसे इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, नहीं तो बार बार लिखना पड़ेगा मुझे, थोड़ा बड़ा हो जाएगा, अभी मत खोलिए। ये होल स्क्वायर है और यहाँ पर आपका C one plus C two है। अब आप यहाँ पर आप क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। चलो मल्टीप्लाई कर दें इसका इसमें, तो यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है, देखो ना, सी वन का स्क्वायर we one square, ठीक है, प्लस सी वन का सी टू में होगा तो C one C two V two का स्क्वायर, और यहाँ पर जब सी टू का मल्टीप्लाई दोनों में करेंगे तो सी वन सी टू है ना, बी वन का स्क्वायर और उसके बाद प्लस सी टू का स्क्वायर, यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है, बी टू का स्क्वायर। अब इसको है ना माइनस से अंदर मल्टीप्लाई करते जाइए और खोलते जाइए, फिर उसके बाद आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे सी वन का स्क्वायर बी वन का स्क्वायर माइनस सी टू का स्क्वायर बी टू का square minus two times C one, भाई देखो ना C one C two B one B two, ठीक है, नीचे आपका क्या रहने वाला है, C one plus C two. देखो कुछ जो स्क्वायर वाले टर्म है खचाक खचाक, और देखो दोनों में क्या है, सी वन सी टू है कि नहीं है, अरे यार आप तो अब खुश हो जाओ, C one C two common कर लो इनको। तो अब आप यहाँ पर देखोगे बी वन का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर माइनस के टू, अरे देखो ना बी वन बी टू बचेगा कि नहीं बचेगा यहाँ पर, ठीक है, अपने मन से थोड़ी कुछ लिख रहा हूँ। और नीचे यहाँ पर क्या है, C one plus C two, और आप यहाँ पर देखिए ये एक फॉर्मूला बन चुका है, ये फॉर्मूला किसका बन गया भाई, half C one C two, और यहाँ पर B one minus B two का होल स्क्वायर, नीचे C one plus C two का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आपका एनर्जी आ गया डेल्टा यू। तो प्यारे बच्चों आपको I hope यहाँ तक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अगर हाँ नहीं आया तो आप जरूर कमेंट करें, उस समस्या का भी निवारण किया जाएगा। आपको हर चीज़ आना चाहिए, है ना। तो आप इसको एक बार दो बार जरूर देखें, और आप साथ में तो भाई नोट्स बनाओगे, जब नोट्स बनाओगे तो आपको हम है ना पॉइंट टू पॉइंट आपको पता होता जाएगा कि भाई मैं क्या कर रहा हूँ और आप क्या कर रहे हो, ठीक है। नहीं तो ऐसा होता कि हम सब लोग आलसी होते हैं, करते ही नहीं हैं, ठीक है। तो आप ज़रूर इसको नोट करते रहें। चलिए एक क्वेश्चन है आपके सामने, सेम इसी तरह से है। धातुओं धातुओं के दो आवेशित गोलों की त्रिज्याएं 15 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर हैं, प्रत्येक पर 150 माइक्रोकूलाम का आवेश है। तो क्या करते हैं, जब इसको तार के द्वारा जोड़ दिया जाता है, किसी चालक द्वारा इसे क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। जोड़ने के पश्चात उभयनिष्ठ विभव तथा प्रत्येक गोलों पर आवेश की मात्रा की गणना कीजिए।
जोड़ने के पश्चात करना है मुझे ये सब काम। चलिए बताइए आप कितना आएगा इसका आंसर। देखिए आपको आपको ही ये क्वेश्चन करना है, बस मैं सारे पॉइंट बता देता हूँ कैसे करना है। मान लीजिए आपका आर वन जो है वो आपका कितना है भाई, पंद्रह सेंटीमीटर है, इसको आप मीटर में बदल दें, पंद्रह इंटू कितना, टेन के पावर माइनस के टू। अगर are to की बात की जाए तो दस सेंटीमीटर है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, टेन इंटू टेन के पावर माइनस टू लिख सकते हैं। अब देखिए अगर धारिता की बात की जाए सी वन, तो आप अच्छी तरह से जानते हैं four pi epsilon naught into R one लिख लेंगे। और आप अच्छी तरह से जानते हैं फोर पाई एप्सिलॉन not का मान कितना होता है, नाइन इंटू टेन के पावर माइनस प्लस के नाइन होता है, इंटू आर वन की वैल्यू कितनी आई थी, फिफ्टीन इंटू टेन के पावर माइनस के टू। ये आपका हो जाएगा, इसको आप खुद सॉल्व करेंगे, ठीक है। हाँ, और यहाँ पर अगर सी टू की बात किया जाए four pi epsilon naught R two, ठीक, यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ से आपको क्या मिलेगा भाई, अरे रखो ना मान, नाइन नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, और are to का मान कितना, टेन इंटू टेन के पावर माइनस के टू, ये सी वन सी टू आ गया। अगर अब आपको उभयनिष्ठ विभव निकालना है, उभयनिष्ठ, ठीक है, विभव निकालना है, विभव, अच्छा सभी पर जो आवेश दिया जाता है ना क्यू वन क्यू टू, वो 150 माइक्रो कूलाम है। माइक्रो की जगह क्या लिख सकते हैं, टेन के पावर माइनस के सिक्स कूलाम। अब ये आप वैल्यू पुट करके है ना सॉल्व कर लेंगे। We equal to क्या होता है, सी वन, बोलो ना, सी वन बी वन, नहीं आया समझ में। अच्छा जब आवेश दिया तब क्या करेंगे, सी वन बी वन, चलो ठीक है एक बार लिख देता हूँ अगर आपको ध्यान है, सी टू बी टू होता है upon C one plus C two. अच्छा देखो ये तो क्यू वन है और ये क्या है, क्यू टू है, बहुत अच्छी तरह से लिख लेंगे Q one plus Q two, C one plus C two. क्या है कि मुझे आवेश दे दिया है तो हम आवेश का मान यहाँ पर रख देंगे और धारिता का मान रख के सॉल्व कर लेंगे। और आप इसको सॉल्व करना है, इसका जो आंसर आएगा मैं बता दे रहा हूँ कितना आएगा, ten point eight into ten के पावर सिक्स वोल्ट आएगा। इसको आप सॉल्व करना नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में बताएं, आपके लिए है ना ये वीडियो बन जाएगा दोबारा। और उसके बाद मुझसे कह रहा है कि भाई सभी गोलों पर है ना उभयनिष्ठ विभव स्थापित होने के बाद कितना आवेश बचा। मान लीजिए क्यू वन डैश जो होगा ना सी वन we होगा, जब सी वन अपने पास है वी का मान यहाँ से आ जाएगा रख लेंगे, ऐसे ही क्यू टू कर लेंगे, सी टू इंटू we, इनको फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। तो आपका यहाँ तक ये रहा पूरा सेशन। अगर नहीं आया समझ में तो आप मुझ, मुझे बताएं। अच्छा मैं इसका आंसर बता दूं, जो आपका क्यू वन डैश आएगा एक सौ अस्सी माइक्रोकुलाम आएगा और इसका मान जो आएगा आपका 120 माइक्रोकुलाम आएगा, ठीक है। जैसा साइज होगा वैसा रहेगा और क्या, ठीक है। देखो आवेश सेम नहीं है लेकिन विभवांतर सबका क्या रहेगा, सेम, ठीक है। तो I hope बच्चों आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा यहाँ तक, और आप जरूर नोट्स बनाएं, ठीक है, उसमें आपका ही फायदा होगा, मेरा उसमें कोई ना तो फायदा होगा ना तो घाटा होगा, ठीक है। मेरा तो नोट्स बन, बन चुका है यहाँ पर, बस आपको क्या करना है, छापना है, समझते जाएं और, अ, पॉइंट टू पॉइंट नोट करते जाएं। अगर आपको कोई डाउट हो रहा है तो आपको Selective Learning Adda में जाकर के आप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है, वहाँ से आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। अगर कोई न्यूमेरिकल है या क्वेश्चन है तो आपको वहाँ से सारे पॉइंट क्लियर कराए जाएंगे। चाहे आप फेसबुक पर, अ, ज्वाइन हो सक, सब जगह आप ज्वाइन हो जाएं, क्योंकि सब जगह कंटेंट डलते रहते हैं। तो I hope आपको यहाँ तक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं आपसे एक नए नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए आप खुश रहिए, अच्छे से मौज मस्ती करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.